Hello friends, welcome to JB says Dil Se. दोस्तों उम्मीद है आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और एक बार आपका फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल में। दोस्तों आज का जो वीडियो मैं आपके लिए लाई हूँ वो नहीं है कोई होम रेमेडी, बल्कि है ये हमारे प्यारे प्यारे बच्चों से रिलेटेड। हाँ जी दोस्तों, अ, हम जो न्यूक्लियर फैमिली में रहते हैं, जो छोटे संयुक्त परिवारों में रहते हैं और जहाँ पर, अ, अब बच्चा अकेला ही है और माँ या फादर ही हैं सिर्फ, और कई बार तो माँ ही बेचारी अकेली है बच्चे के साथ, तो ऐसे में अक्सर हम लोगों के दिमाग में ये ख्याल आता है कि भाई मैं बच्चे को कितना टाइम डिवोट करूँ, मैं कितने देर बच्चे के साथ खेलूँ और क्या मैं सारा दिन खेलूँ। तो यही सब सवालों का सटीक जवाब आज मैं आपको देने वाली हूँ। लेकिन एक छोटी सी रिक्वेस्ट दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और क्योंकि यूट्यूब पर है लाखों चैनल और एक बार मेरा चैनल हो गया गुम तो आपके लिए ढूंढना हो जाएगा बड़ा मुश्किल। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगा घंटी वाला बटन दबा दो, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके फ़ायदे का डालूँ आपको पता चल जाए यूट्यूब पर आते ही कि मेरे चैनल पर ये नया वीडियो आया है। और साथ ही साथ दोस्तों, जो लोग पहली बार मेरे साथ जुड़े हैं मैं उनको बता दूं कि बच्चों की होम remedies के स्वास्थ्य को लेकर के और, और कई चीज़ें आपको kids हेल्थ सेक्शन में मिल जाएंगी मेरे चैनल के ऊपर, जो कि है playlist में kids हेल्थ। उसमें आपको काफ़ी बच्चों से रिलेटेड वीडियो मिलेंगे। और ये सारे ऐसे उपाय हैं दोस्तों जो मैंने खुद मेरे बच्चे पे अपनाए हुए हैं, तो ये डेफिनेटली बहुत ही बढ़िया और बिना कोई नुकसान के उपाय हैं और आप ज़रूर इनको अपना सकते हैं। और साथ ही साथ जिन लोगों ने वीडियो देखे हैं वो लोग भी क-, कमेंट करते रहते हैं और कई लोगों को फ़ायदा भी हुआ, वो भी आप पढ़ सकते हो। तो चलिए दोस्तों, अब हम बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ कि बच्चे के साथ कितना खेलना चाहिए। तो न्यूक्लियर फैमिली में जब हम बच्चे के साथ रहते हैं सारा दिन, तो, अ, मतलब बच्चे को हम दिखते हैं और हमें बच्चा दिखता है सारा दिन। और आजकल तो कोरोना की वजह से जो हम लोग थोड़ा बहुत बच्चों को बाहर ले जाते थे वो भी काफ़ी हद तक बंद हो गया है, या वो कहिए कि वो टाइम भी बहुत लिमिटेड हो गया है। तो ऐसे में बच्चे के साथ आप कितना खेलें पूरे दिन में, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, 24 घंटे बच्चे के साथ खेलना तो पॉसिबल है ही नहीं। कि समझ लो कि अगर बच्चा सुबह 7 बजे से लेकर शाम 7 बजे तक भी जागता है तो 12 घंटे आप बच्चे के साथ खेल नहीं सकते। और बहुत ज़्यादा अटेंशन देना बच्चे को, या हर वक्त बच्चे की हर ज़रूरत के लिए अगर आप उसके आगे पीछे भागते रहोगे तो उससे क्या होगा कि बच्चा आप पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो जाएगा। और अगर आप बच्चे के साथ खेलते रहोगे सारा दिन तो उससे भी बच्चे को ग्रोथ में प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाएंगी, क्योंकि आप उसको इतना गाइड करोगे बच्चे को कि जो बच्चा है वो अपना इमेजिनेशन, अपना मेंटल जो उसकी कैपेबिलिटी है उसको तो वो मतलब विकास विकसित ही नहीं कर पाएगा। और ये मैं बात कर रही हूँ बच्चों, उन बच्चों की जो 2 साल से लेकर के 5 साल तक हैं, क्योंकि 6 साल के जो बच्चे होते हैं उनको काफ़ी समझ आना शुरू हो जाता है, वो लोग अपने फ्रेंड्स भी बना लेते हैं। और लेकिन ये 2 से लेकर के 5 साल के बच्चे जो समझते सब हैं, तो हम लोग क्या, आप क्या कर सकते हो इसमें? देखिए, बच्चे की रूटीन में हर दिन में नहाना, बच्चे को खिलाना, बच्चे के साथ इवन बच्चे को सुलाना और पढ़ाना, ये सारी चीज़ें भी वही हैं जो आप बच्चे के साथ टाइम स्पेंड कर रहे हो। कई जो मदर्स होती हैं उनको इतनी guilty फीलिंग होती है, उनको लगता है मैंने तो बच्चे के साथ टाइम ही नहीं स्पेंड किया, मैंने तो बच्चे के साथ खेला ही नहीं। बल्कि लेकिन आप सोचो कि क्या ऐसा है? ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप खेले नहीं शायद, लेकिन इसके अलावा भी तो जो हर काम आप बच्चे के साथ करो, बच्चा आपको हर चीज़ में आपको ऑब्ज़र्व कर रहा है। तो आप क्या करा सकते हो? तो पहला तो ये जो जो जवाब है कि आप बच्चे के साथ कितना खेलें, तो इसका ये है कि आप बच्चे का एक तो जब बच्चा सुबह उठ करके जो उसकी मॉर्निंग पार्ट रहती है, आफ्टरनून नैप से पहले, मतलब कि दोपहर के सोने से पहले का जो हिस्सा है, उसमें आप बच्चे के साथ एक घंटा पकड़ लीजिए या आधा घंटा या एक घंटा, जैसा आपको ठीक लगे कि भाई मैंने ये आधा या एक घंटा बच्चे के साथ खेलना है। आप ऐसे भी कर सकते हो कि सुबह के फर्स्ट पार्ट में आधा घंटा या पैंतीस मिनट आप बच्चे के साथ खेलें, और जब बच्चे के साथ खेल रहे हैं तो बच्चे के साथ ही खेलें, उसमें फिर कुछ और नहीं आप करें, तो बच्चे को भी लगेगा हाँ मुझे बहुत अटेंशन मिल रहा है। और मैं आपको बताऊं, जब बच्चा सुबह उठता है और आप उसको प्यार करते हो, लाड करते हो, कुछ खिलाते हो, उसके बाद अगर आप बच्चे के साथ तुरंत थोड़ा खेल लेना, चाहे पंद्रह बीस मिनट के लिए भी, तो बच्चा बहुत खुश हो जाता है पूरे दिन के लिए। और वो सारा दिन कई बच्चे जो रोते रहते हैं ना, वो भी कम हो जाएगी ये चीज़, क्योंकि उसको लगेगा मेरे को मेरी मम्मी ने पूरा अटेंशन दे दिया। उसके बाद चाहे आप बच्चे को टीवी वगैरह लगा के दे सकते हो। तो सुबह आप ऐसे टाइम सेट कर सकते हो। फिर भाई दोपहर को सब बच्चे थोड़े बहुत सोते ही हैं, और अगर जिनके बच्चे नहीं <laughs> सोते हैं तो आप वो मेरा वीडियो है बच्चा नहीं सोता तो उसके लिए क्या करें, वो भी आप देख सकते हो kids हेल्थ में। और शाम की तरफ फिर आप दोबारा से आधा या एक घंटा आप बच्चे के साथ खेलने का रख सकते हो, क्योंकि बच्चे के स्कूल जाने के बावजूद भी हम देखते हैं कि प्री स्कूल में भी काफ़ी छुट्टियाँ होती हैं। तो इस तरीके से सुबह और शाम को बच्चे के साथ जो भी टाइम स्पेंड करना है, क्वालिटी टाइम स्पेंड करना है। ये नहीं कि पाँच मिनट बच्चे के साथ खेल लिए फिर अपने कामों में लग गए। ऐसे क्या होगा, आपको भी guilty फीलिंग रहेगी, बच्चे को भी सेटिस्फेक्शन नहीं आएगा। तो ये दो ये है कि आपने टाइम स्पेंड करना। और इसके अलावा दोस्तों, आप कोई भी काम अगर कर रहे हो उसमें बच्चे को पार्टिसिपेशन करवाओ। अगर आप रोटी बना रहे हो तो उसको थोड़ा आटा दे दो, वो आटे के साथ खेलता रहेगा। अगर आप सफाई मतलब करने में लगे हुए हो घर की या कुछ, उसको हमें कपड़ा पकड़ा दो, बोलो बेटा यहाँ से साफ़ करो, तो वो लगा रहेगा। तो हालांकि आप वो जगह साफ़ कर लीजिएगा पहले, फिर उसको दीजिएगा, लेकिन उसको इससे क्या है कि उसको ऐसा फीलिंग आती है कि हाँ मैं पार्टिसिपेट कर रहा हूँ हर काम में। और साथ ही साथ उसकी जो मोटर स्किल्स है, मतलब कि उसकी जो पकड़ने की, थ्रो करने की, ये मोटर स्किल्स उसको बोलते हैं हम, वो भी अच्छी खासी डेवलप हो जाती है।
तो दोस्तों ये दो उपाय थे और कभी भी गिल्टी मत फील करिए, क्योंकि अगर स्पेशली जो हम माएँ होती हैं, हम लोग बच्चों के लिए ही बहुत सारा दिन हम बच्चों के <laughs> साथ ही लगे रहते हैं, फिर भी कई बार हमें लगता है कि हमने बच्चों के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड नहीं किया। तो प्लीज़ ऐसा गिल्टी फीलिंग मत लाइए और क्वालिटी टाइम स्पेंड कीजिए। एंड I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Take care, love you all, bye bye.